मौसम विभाग ने बिहार में भारी बारिश की चेतावनी दी है। लगातार रुक रुक कर हो रही बारिश से लोगों में डर का माहौल है, कहीं आशियाना बह न जाए। स्थानीय लोगों ने जिला प्रशासन व जनप्रतिनिधियों से जल्द कटाव निरोधक कार्य कराने की मांग की है। कई इलाकों में सड़क के बह जाने से एक जिले का दूसरे जिले से संपर्क भंग हो गया है, तो कई जगहों पर लोग खुद बाढ़ से बचाव करते नजर आ रहे हैं। बेतिया में लोगों ने नदी के कटाव से गांव को बचाने के लिए खुद ही अस्थायी बांध बना डाला, तो वहीं Muzaffarpur के निचली इलाकों में बूढ़ी गंडक तबाही मचाने को आतुर दिख रही है। बिहार में लगातार रुक रुक कर हो रही बारिश के कारण नदियों का जल स्तर बढ़ने लगा है, तो कहीं गांव में घुसा पानी तो लोगों को सताने लगा है कटाव का डर। बिहार के सीमांचल के इलाकों में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है, इसीलिए इसे बिहार का चेरापूंजी भी कहा जाता है। ऐसे तो इस बारिश में बाढ़ की खबर बिहार के कई जिलों से आती रहती है। बिहार के ग्रामीण इलाकों में जहां नदियों के कटने का डर लोगों को सता रहा है, तो किशनगंज प्रखंड क्षेत्र के इन गांव चिल्हनिया, मटियारी, महेश बथना, गोवाबारी, मालटोली, सुहिया, मालीटोला, धवेली आदि कई गांव काल कनकई नदी होकर बहती है, जहां नदी का जल स्तर बढ़ने से गांव में पानी आ चुका है। पुल पुलिया के ऊपर से पानी बहने लगी है। बिहार में मानसून के प्रवेश करने के बाद से ही जिलों में मूसलाधार बारिश हो रही है, लेकिन अब यह बारिश लोगों पर अपना कहर बरपा रहा है। दरअसल भारी बारिश के कारण जिलों के कई नदियों का जल स्तर बढ़ चुका है, जिसके कारण जिलों में बाढ़ की स्थिति उत्पन्न हो गई है। लोगों का अब अपने घरों में जीना मुश्किल हो गया है, तो कई जगहों पर आवागमन ठप हो चुका है। प्रदेश के कई जिलों में लोग अपने घरों को छोड़कर पुल पर शरण के लिए मजबूर हो गए हैं और सरकार राजधानी में बैठकर नीतियां बनाने में मशगूल है।
Latest खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल Nation Bharat को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ ताकि कोई खबर छूट न पाए।